छब्बीस सेकंड के वीडियो ने फिल्म निर्माता निर्देशक करण जौहर की मुश्किलें बढ़ा दी। एनसीबी ने पार्टी वाले वीडियो को सही माना है। अब सवाल यह है कि आगे क्या? karan johar party में ड्रग्स के आरोपों को खारिज कर चुके हैं, लेकिन एनसीबी से अब तक उन्हें क्लीन चिट नहीं मिली है।
एक वीडियो ने बॉलीवुड में बवंडर ला दिया है। एक वीडियो ने बॉलीवुड गैंग की नींद उड़ा दी है। एक वीडियो ने करण जौहर की मुश्किलें बढ़ा दी हैं। छब्बीस सेकंड का ये वीडियो अब नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो की नजर में है। जुलाई दो हज़ार उन्नीस का ये वीडियो फिल्म मेकर karan johar की घर की पार्टी का है। इस पार्टी में बॉलीवुड के बड़े नाम हैं, बड़े स्टार हैं, बड़ी हस्तियां हैं। जिस बड़े नाम को तलाश करेंगे वो सब यहाँ मौजूद हैं। दीपिका पादुकोण है, मलाइका है, रणबीर कपूर है, शाहिद कपूर है, वरुण धवन है, विकी कौशल है, अर्जुन कपूर है, जावेद अख्तर की बेटी और फिल्म निर्देशक जोया अख्तर भी हैं। सब पार्टी की मस्ती में हैं। कैमरा आता है तो सभी पोज देने लगते हैं। इस वीडियो पर बवाल तो तब मचा जब अकाली दल के नेता मनजिंदर सिंह सिरसा ने ट्वीट कर इसे ड्रग्स पार्टी बता दिया। वीडियो में दिखे सितारों को नशे में धुत बता दिया। फिर तो वीडियो वायरल हो गया। हर कोई देखने लगा कि बॉलीवुड की पार्टी कैसी होती है, पार्टियों में होता क्या है। सवालों के घेरे में करण जौहर और बारह सितारे आ गए हैं जो वीडियो में दिख रहे थे।
कि ये जो लोग हैं ये एक्सपोज होने चाहिए। हमारा यूथ जो है इनको इनको देख के प्रभावित होता है। और आप इनकी जुर्रत देखिए, ये ओपन सोशल मीडिया पे वीडियो डाल रहे हैं और फ्लॉन्ट कर रहे हैं। मैं तो कहूँगा देशवासियों को चिढ़ा रहे हैं कि देखिए हमारा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता।
सुशांत केस में ड्रग्स का एंगल जुड़ा तो सिरसा ने वीडियो की शिकायत नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो से करते हुए जांच की मांग कर डाली। अब जांच में एनसीबी ने वीडियो को सही पाया है, बिना एडिट के पाया है।
नहीं नहीं, उसका इस केस से कोई लेना देना नहीं है। इस केस से मैंने कहा कोई लेना देना नहीं है।
हाँ, लेकिन अलग केस बनाकर भी क्या उस पर इन्वेस्टिगेशन होगी?
No speculation, no no speculation.
Aaj Tak के शो में करण जौहर ने इस वीडियो पर सफाई भी दी थी, सारे आरोपों को नकार दिया था।
Would I be stupid in bright lights to put out a video of a group of friends if there was a consumption of any medical substance? My house and where I stay and everybody who's visited my house, my mother lives on the same level as that particular drawing room. She was with us, sitting. She had dinner with us. We were chatting. It was that kind of evening. She went back and then this video was taken. And after that, there was this big uproar on social media. And I was really angered with the kind of responses that were coming in. And then poor Vicky, coming out of a bout of dengue, scratched his nose. And that went into a tiz. It's ridiculous. And I've said that the next time there are people who make these allegations, baseless allegations and accusations, we will deal with that very strictly.
पार्टी में दिखे विक्की कौशल ने भी पार्टी में ड्रग्स चलने के आरोपों को सिरे से खारिज कर दिया था।
This is the night Karan calls all of us ki, Arey, we are just chilling, let's hang together. Like, okay, fine. And we go there. And three days before this uh, night, uh, I had just recovered from dengue. For ten days, I've been sitting at home under dengue, and it was the most boring thing uh, to be a part of. And uh, I start recovering. Doctors say you can get back to shoot, you can start doing workshops and stuff. So for the first three takes, we were all, hey, hey, what's up? Hey, hey. By the fourth time, we were like, Karan, just get <laughs> done with your video, man. And uh, so this time, we didn't know that he's gonna make a video. So everybody's like reacting to the video.
Bollywood की हसीनाओं की नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के सामने पेशी के बाद करण जौहर की पार्टी फिर से निशाने पर है। करण जौहर फिर से घेरे में है। पार्टी में मौजूद सभी सितारे नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के राडार पर आ गए हैं। करण जौहर की पार्टी के पूर्व कर्मचारी क्षितिज प्रसाद के हत्थे चढ़ने के बाद मुश्किलें और बढ़ गई हैं। क्या पता क्षितिज की जांच के तार करण जौहर की पार्टी से जुड़ जाएं। मुंबई से मुस्तफा शेख, दिव्येश सिंह और पंकज उपाध्याय के साथ aaj tak ब्यूरो।
karan johar के पूर्व कर्मचारी क्षितिज प्रसाद के वकील के सनसनीखेज बयान से एनसीबी भी घिर गई है। बड़े वकील सतीश मानशिंदे ने कहा कि क्षितिज को करण जौहर का नाम लेने के लिए टॉर्चर किया गया। एनसीबी ने मानशिंदे के आरोपों को गलत बताया, लेकिन अब जांच एजेंसी खुद भी सवालों के घेरे में आ चुकी है।
क्या है करण की पार्टी का सच? क्या पार्टी में चल रहा था ड्रग्स? क्या क्षितिज है कमजोर कड़ी? सुशांत केस की जांच में नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो की एंट्री हुई तो बॉलीवुड का स्याह चेहरा सामने आने लगा। घिरने लगी ड्रग्स मंडली तो खुलने लगी फिल्म इंडस्ट्री की कुंडली। करण जौहर की कंपनी के पूर्व कर्मचारी क्षितिज प्रसाद तक जांच पहुंची तो उन पर आंच आ ही गई। क्षितिज का नाम व्हाट्सएप चैट में आया। वो लगातार ड्रग्स मंगवा रहा था, लगातार पेडलर्स के संपर्क में था। एनसीबी के शिकंजे में आए पेडलर केजे उर्फ करमजीत और अनुज केसवानी ने क्षितिज की पोल खोल दी। रविवार को कोर्ट में पेशी के दौरान क्षितिज प्रसाद ने मजिस्ट्रेट के सामने सनसनीखेज आरोप लगाकर करण जौहर का मामला फिर से गरमा दिया। क्षितिज प्रसाद के वकील सतीश मानशिंदे ने आरोप लगाया कि एनसीबी क्षितिज पर करण जौहर का नाम लेने का दबाव बना रही है, उनको परेशान किया गया, थर्ड डिग्री का इस्तेमाल किया गया, ब्लैकमेल भी किया गया।
क्षितिज के वकील सतीश मानेशिंदे का आरोप है कि एन सी बी क्षितिज को टॉर्चर कर रही है और उसे ब्लैकमेल कर रही है। इनका आरोप है कि एन सी बी चाहती है कि क्षितिज करण जौहर का नाम ले, लेकिन इस पूरे मामले में क्या वाकई क्षितिज के जरिए एन सी बी करण जौहर तक पहुंच पाएगी?
इन संगीन आरोपों के बाद एन सी बी ने तनिक भी देर नहीं की। खुद समीर वानखेड़े सामने आ गए और क्षितिज प्रसाद के आरोपों को सिरे से खारिज कर दिया।
Sir, Kshitij has said that there was third degree torture given to him and all that. How do you say?
We, we are a very professional agency. We do not believe in all such things.
So you completely, and they're also saying that those uh, things seized were not ganja, were cigarette butts. How do you see that, sir?
Again, I'm repeating, we are a very professional agency. So.
बाद में एन सी बी के डी जी राकेश अस्थाना को भी अपने अफसरों को ये कहना पड़ा कि कोई कार्रवाई टारगेट न लगे। सूत्रों के मुताबिक दिल्ली से मुंबई पहुंचे एन सी बी के डी जी ने कहा कि जांच में कहीं भी ऐसा नहीं लगना चाहिए कि किसी भी व्यक्ति विशेष या समूह को जानबूझकर निशाना बनाया जा रहा है। ज्यादा ध्यान ड्रग्स पेडलर्स को पकड़ने और उनसे जुड़े किंग पिन को पकड़ने में होना चाहिए। क्षितिज केस में करण जौहर का नाम आने से साल भर पहले की पार्टी का वीडियो फिर सामने आ गया। अब सवाल उठ रहे हैं कि आखिरकार वीडियो का सच क्या है? क्या पार्टी में ड्रग्स लिए जा रहे थे? क्या बॉलीवुड की पार्टियों में ड्रग्स का चलन आम है? वीडियो पर मचे बवाल पर करण जौहर ने फिर से सफाई दी है। कुछ दिन पहले ही करण जौहर ने ट्वीट कर ड्रग्स के आरोपों को नकार दिया था।
मेरे घर पर जिस पार्टी में ड्रग्स सेवन की बात कही जा रही है वो पूरी तरह गलत है। पहले भी इस पर सफाई दे चुका हूं और इस बार भी कह रहा हूं, इस पार्टी में किसी तरह का ड्रग्स इस्तेमाल नहीं हुआ। मैं एक बार फिर से स्पष्ट रूप से कहना चाहूंगा कि मैं नशीले पदार्थों का सेवन नहीं करता हूं और मैं ऐसे किसी भी ड्रग्स के सेवन को बढ़ावा नहीं देता, ना ही प्रोत्साहित करता हूं।
क्षितिज मामले में नए एंगल से एन सी बी फिर घिर गई है। क्षितिज तीन अक्टूबर तक एन सी बी की हिरासत में है, लेकिन एन सी बी को भी साबित करना होगा कि उसकी नीयत साफ है। वो किसी को ना तो फंसा रही है और ना ही किसी को बचा रही है, फिर चाहे वो करण जौहर हो या कोई और। दिल्ली से तंसीम हैदर, मुंबई से मुनीष पांडे और दिवेश सिंह के साथ aaj tak ब्यूरो।
हम आपको बता दें कि करण जौहर की पार्टी में दीपिका पादुकोण भी थी और दीपिका का मोबाइल अब एन सी बी के कब्जे में है। तो क्या दीपिका का मोबाइल करण जौहर की मुश्किलें बढ़ा देगा? क्योंकि जांच अभी बाकी है।
करण की पार्टी वाले वीडियो का एक सिरा दीपिका तक जाता है। अट्ठाईस जुलाई दो हज़ार उन्नीस की इस पार्टी में दीपिका भी मौजूद थी और अब दीपिका एन सी बी के शिकंजे में है। दो दिन पहले ही दीपिका से पूछताछ हुई थी। तीन राउंड वाले पांच घंटे के सवाल जवाब का फोकस दीपिका की ड्रग्स चैट और ड्रग्स कनेक्शन था। दीपिका ने अट्ठाईस अक्टूबर दो हज़ार सत्रह की ड्रग्स चैट को मान भी लिया है।
तुम्हारे पास माल है?
हाँ, लेकिन घर पर। मैं बांद्रा में हूँ। अगर तुम कहो तो मैं अमित से भिजवा सकती हूँ।
Yes please.
Amit के पास है, वो लेकर जा रहा है।
हैश है ना, गांजा नहीं?
हाँ, हैश है।
दीपिका का मोबाइल एन सी बी के पास है। एन सी बी दीपिका के मोबाइल को खंगालेगी। व्हाट्सएप चैट से लेके एस एम एस तक और फोटो से लेके वीडियो तक की जांच होगी। कॉन्टैक्ट लिस्ट पर भी गौर फरमाया जाएगा। ऐसे में क्या पता कि क्या निकलकर सामने आए, दीपिका के क्या राज खुल जाएं, करण की पार्टी से लिंक जुड़ जाए। ऐसे में दीपिका का मोबाइल फोन करण जौहर की परेशानी भी बढ़ा सकती है।
अरे अभी तो पार्टी शुरू हुई है। अरे अभी तो पार्टी शुरू हुई है।
दीपिका ही नहीं, उसकी मैनेजर करिश्मा, क्वान कंपनी की मैनेजर जिया साहा के साथ ही बॉलीवुड से जुड़ी हस्तियां सारा अली खान, रकुलप्रीत के मोबाइल भी एन सी बी के पास हैं। इन सब के डेटा भी खंगाले जा रहे हैं। क्या पता इनके मोबाइल से कौन सा राज सामने आ जाए।
ये ड्रग लेने वाले को, ड्रग पेडलर्स को, ड्रग रैकेटियर्स को, ड्रग के सिंडिकेट के लोगों को आप बेवकूफ़ समझते हैं। ये बड़े होशियार लोग हैं और उनका पूरा सिस्टम बना हुआ है। एन सी बी को मामला जाने के दिन से आप अनुसंधान करिए, उस दिन से अलर्ट हो गए ये लोग। इनको मौका मिला, आज भी मौका है। उसमें सहयोग कौन कर रहा है उनको बचने में, बचाने में, उनके सामान को छुपाने में, ये भी अनुसंधान का विषय होना चाहिए। और निकलेगा, इसी से निकलेगा। अब उनको मालूम है कि तलवार हमारी गर्दन पर लटक गई है।
अब तो मुंबई पुलिस भी एक्शन में है। तीन दिन में चार ड्रग्स डीलर की गिरफ्तारी हो चुकी है। बताया जा रहा है कि इन सभी का बॉलीवुड से कनेक्शन रहा है, यानी बॉलीवुड पर दो तरफा शिकंजा कसा जा रहा है। आगे आगे देखिए होता है क्या, बॉलीवुड की थाली और कितनी काली दिखाई देती है। मुंबई से मुस्तफा शेख, दिव्येश सिंह और पंकज उपाध्याय के साथ aaj tak ब्यूरो।
और इसी के साथ हम ले रहे एक छोटा सा ब्रेक, लेकिन देश दुनिया की खबरों के लिए आप देखते रहिएगा aaj tak.
नमस्कार, मैं हूं अंजना ओम कश्यप। हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए aaj tak, और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।